नमस्कार, आप सुन रहे हैं news Point Podcast और आज के इस पॉडकास्ट में कहानी चंद्रशेखर के प्रधानमंत्री बनने की। एक ऐसा नेता जो न कभी मंत्री रहा, न मुख्यमंत्री रहा, सिर्फ सांसद रहा और बना तो सीधा देश का प्रधानमंत्री। हम बात कर रहे हैं कांग्रेस के उस कद्दावर नेता की जिसने कांग्रेस का विरोध करके कांग्रेस के समर्थन से ही प्रधानमंत्री के पद की कुर्सी पर कब्जा किया। ऐसा प्रधानमंत्री जिसके शासनकाल में देश का सोना गिरवी रखा गया। वो प्रधानमंत्री जिनका कार्यकाल बहुत छोटा था लेकिन याद किया जाने वाला। वो शख्सियत जो देश के प्रधानमंत्री पर बलिया से पहुंचा और जिसे लोग बाबू साहब कहते थे। साल उन्नीस सौ चौरासी और तारीख थी इकतीस अक्टूबर। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद हुए चुनाव में कांग्रेस ने राजीव गांधी के नेतृत्व में भारी बहुमत के साथ 400 से ज्यादा सीटें जीती थी। लेकिन उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में बाजी पलट गई। बोफोर्स के शोर में कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी होते हुए भी बहुमत से दूर हो गई। जनता दल के विश्वनाथ प्रताप सिंह प्रधानमंत्री बने। उन्हें बीजेपी और वाम दलों का समर्थन हासिल था। लेकिन एक साल भी नहीं बीता था कि राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद मुद्दे पर रथयात्रा निकाल रहे लाल कृष्ण आडवाणी को बिहार में जनता दल के मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव ने गिरफ्तार करवा दिया। इसके बाद बीजेपी ने vp singh सरकार से समर्थन वापस ले लिया। सरकार अल्पमत में आई और गिर गई। उनकी ही पार्टी के चंद्रशेखर चौसठ सांसदों के साथ जनता दल से अलग हो गए। वो चंद्रशेखर जो vp singh को अपना जूनियर मानते थे, वो चंद्रशेखर जो कतई नहीं चाहते थे कि vp singh प्रधानमंत्री बने, वो चंद्रशेखर जो लगातार vp singh की राह में रोड़े अटकाते रहे, लेकिन बावजूद इसके vp singh प्रधानमंत्री बन गए। लेकिन अल्पमत में आई सरकार गिर गई और उनकी ही पार्टी के चंद्रशेखर ने जब चौसठ सांसदों के साथ जनता दल से अलग हुए तो उन्होंने समाजवादी जनता पार्टी बनाई। जिस कांग्रेस का विरोध करके जनता दल सत्ता में आया था, उसी के समर्थन से चंद्रशेखर प्रधानमंत्री बन गए। लेकिन ये सरकार भी ज्यादा दिन नहीं चली और महज तीन महीने बीते थे कि कांग्रेस ने चंद्रशेखर सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया। कांग्रेस का आरोप था कि सरकार उनके नेता राजीव गांधी की जासूसी करवा रही है। और अल्पमत में आने के बाद चंद्रशेखर को 6 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को इस्तीफा देना पड़ा।
और इसके बाद नए सिरे से चुनाव हुए। जून उन्नीस सौ इक्यानवे में एक बार फिर कांग्रेस सत्ता में आई। पीवी नरसिम्हा राव देश के प्रधानमंत्री बने और नरसिम्हा राव के शपथ ग्रहण के पहले 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे तक चंद्रशेखर कार्यवाहक पीएम के रूप में रहे। उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के इब्राहिम पट्टी गांव के किसान परिवार में जन्मे चंद्रशेखर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के दौरान समाजवादी आंदोलन से जुड़े थे। चंद्रशेखर के बारे में ये कहा जाता था कि वो कांग्रेस के समाजवादी नेता हैं, कांग्रेस में समाजवादी विचारधारा के प्रखर समर्थक नेता हैं, एक ऐसे नेता हैं जो कांग्रेस के अंदर समाजवादी विचारधारा को एक नया मार्ग देता है। इंदिरा गांधी शुरुआती दिनों में बहुत ज़्यादा चंद्रशेखर को पसंद नहीं करती थी, लेकिन वो उनकी तुनक मिजाजी, उनके तेवर को भांप गई थी और कांग्रेस के अंदर रहते हुए चंद्रशेखर उतने ही खतरनाक साबित होते थे जितने वो कांग्रेस से बाहर होकर कांग्रेस के लिए हुए। लेकिन राजनीति है और विडंबना ये कि जिस कांग्रेस का विरोध करके उन्होंने सत्ता हासिल की केंद्र की, उसी कांग्रेस के समर्थन से उन्हें सत्ता मिली और कांग्रेस का समर्थन उन्हें लेना पड़ा। ये सियासत है और चंद्रशेखर की ये कहानी। सुनते रहिए news Point Podcast, आपकी आवाज़।